तो फ्रेंड्स, क्या हाल है आपका? आज हम बात करेंगे गोवा में होने वाले एक अनोखे Festival के बारे में, जिसका नाम है bonderam festival goa भारत के छोटे राज्यों में से एक है। यहाँ जब त्योहारों, परंपराओं और समारोहों की बात आती है तो संभवतः सबसे अधिक धूम रहती है। यहाँ ganesh chaturthi, सांजाव, दिवाली, क्रिसमस, bonderam, होली, shigmo या कार्निवल, हर कोई उत्सव में भाग लेने के लिए उत्साहित रहता है। ये bonderam शब्द पुर्तगाली शब्द बंदीरा से लिया गया है, जिसका अर्थ है झंडा। bonderam झंडों का त्योहार है। ये अगस्त के चौथे शनिवार को divar island पर होता है। इस त्योहार के पीछे दिलचस्प कहानी है। ऐसा माना जाता है कि गोवा वेल्हा, जिसे ओल्ड गोवा भी कहते हैं, सत्रहवीं शताब्दी के अंत में यहाँ प्लेग की भयंकर बीमारी फैली थी। उस दौरान लोग अपने घर बार छोड़कर इस divar island पर शरण ली थी। गांव में शुरू में तीन समुदाय थे, गोठियास, साओमटियास और पिएडेड। इन समुदायों के लोगों के बीच जमीन और संपत्ति को लेकर अक्सर झगड़े होते थे। इन भूमि सीमा के मुद्दों को हल करने के लिए पुर्तगालियों ने एक झंडा प्रणाली की शुरुआत की। bonderam उत्सव के दौरान स्थानीय लोग अपने पूर्वजों की पिछली परंपरा की याद में एक दूसरे के झंडे फहराते हैं। वे एक फोटाश नामक एक खिलौना और बांस के हथियारों का उपयोग करते हैं और विपक्ष के झंडे को नीचे गिराने के लिए मिसाइलों के रूप में जामुन या पेपरकॉर्न का उपयोग करते हैं। इस खिलौने को बंद कर दिया गया है क्योंकि यह आंखों में चोट लगने का कारण बन गया था। परेड के दौरान आज भी कोई भी हथियार के साथ देखा जा सकता है। divar island के लोग दिन के उजाले को संकेत मानकर इस त्योहार की तैयारी शुरू कर देते हैं। मुख्य उत्सव दोपहर में शुरू होता है। उत्सव की शुरुआत फ्लैग परेड से होती है। इसके बाद फैंसी ड्रेस परेड और पारंपरिक फ्लोट परेड होती है। गांव के प्रत्येक वार्ड की अपनी एक नाव होती है और हर वार्ड अन्य वार्डों से आगे निकलने की कोशिश करता है, जहां परेड के साथ लाइव बैंड होते हैं। भारत के हर उत्सव की तरह यह भी रंगीन और मस्ती से भरा है। स्थानीय लोग चटक रंगों के कपड़े पहनते हैं और bonderam के माहौल में चार चांद लगाते हैं। इस उत्सव का आनंद लेने के लिए पड़ोसी क्षेत्रों के लोग और कई विदेशी सैलानी इस द्वीप पर आते हैं। यहाँ भीड़ बहुत होती है, लेकिन अनियंत्रित नहीं। मानसून के दौरान या उसके तुरंत बाद divar island विशेष रूप से सुंदर होता है। यह द्वीप हरे भरे खेतों और पहाड़ियों से भरा है। बारिश के दिनों में पूरा इलाका एक स्वर्ग का रूप धारण कर लेता है। यहाँ केवल फेरी बोट द्वारा पहुंचा जा सकता है, जिसे गोवा गवर्नमेंट चलाती है। इस फेरी बोट को आप ओल्ड गोवा से पकड़ सकते हैं। divar island नाम का द्वीप गोवा की राजधानी पंजीम से 12 किलोमीटर दूर है। bonderam हमेशा अगस्त के आखिरी शनिवार यानी 26 अगस्त को आयोजित किया जाता है। तो हमारा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइए। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो लाइक ज़रूर करें।